हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। और ये देखिए, ये बड़े बेटे का रूम है दिल्ली में। हम दिल्ली पहुँच चुके थे, आपने पिछला ब्लॉग देखा होगा जो हम शिमला से निकले थे और दिल्ली के लिए से। तो बस बेटे के पास आ गए हैं, आज रात रुकेंगे और कल सुबह हमारा रिजर्वेशन है, हम निकल जाएंगे।
कल रात को दस बज गया था, करीब करीब दस साढ़े दस बज गए थे हम लोग यहाँ पहुँचे दिल्ली। हम लोग हमारी अभी ट्रेन है और हम अभी निकल जाएंगे आधा पौन घंटे से। खाना खा के अभी निकलेंगे और फिर इंशाअल्लाह कल सुबह बारह एक बजे तक पहुँच जाएंगे।
और देखिए हम निकल चुके हैं बेटे के साथ और हम लोग ने ओला कर लिया था और एक डेढ़ बजे करीब निकल गए थे, डेढ़ बजे खाना वगैरह खा के, क्योंकि काफ़ी टाइम हो जाता है कि थोड़ा मार्जिन लेके चलना पड़ता है, ट्रैफिक वगैरह और फिर जो भी हो। और हमारी ट्रेन थी तीन पाँच की गोंडवाना निज़ामुद्दीन से थी और हम लोग पहुंच चुके थे और हम लोग अपनी करीब आधा घंटा पहले पहुंच गए थे। तो हम लोग बाहर निकल के कॉफ़ी वगैरह पी रहे थे। और ये देखिए बेटा बैठा हुआ है, हमने कहा था कि बेटा टाइम हो जाएगा, ट्रेन से नीचे उतर गए थे तो बस अब छूटने ही वाली थी। और ये देखिए ट्रेन छूट भी गई थी और काफ़ी ख़राब लग रहा था क्योंकि वैसे ही अयाज को छोड़ के आए थे और फिर अब यही था कि अरबाज़ को भी छोड़ दिया, दोनों बच्चे यहीं हो गए और हम जा रहे हैं, रास्ते में हैं। और ये देखिए हमारा खाना भी आ चुका था रात का, खाना खा के हम सो गए थे। और ये देखिए सुबह करीब दस बजे करीब दस साढ़े दस बजे करीब नागपुर पहुंची थी। काफ़ी लेट हो गई थी ट्रेन क्योंकि इसका टाइम था एक बजे दुर्ग पहुंचने का, लेकिन ये पहुंची थी साढ़े तीन बजे करीब, तो काफ़ी टाइम हो गया था, बहुत बोर हो गए थे। फिर हम ये हस्बैंड आ गए थे लेने। और फिर ये देखिए दूसरे दिन हमारा काम एक्वेरियम का करवाना पड़ा क्योंकि काफ़ी गंदा हो गया था। तो वो बस भैया आए हुए थे और ये कर रहे थे, पहले तो कोई दूसरे आए थे, अभी ये दूसरे आए हुए हैं। पहले बेटा था छोटा तो साथ में हम लोग हस्बैंड हम तीनों मिलके कर लेते थे, लेकिन काफ़ी टाइम हो जाता था, तो अब बुलवा लेते हैं इनको और वो आके कर भी देते हैं। और ये देखिए का ये धोने लेके गए हैं पत्थर को और ये मछलियों को बाल्टी में रख दिया है। और ये इस तरह से सफाई भी हो गई है और काफ़ी अच्छा हो गया एक्वेरियम भी। और ये आके अब पत्थरों को जमा दे रहे हैं और उसके बाद जितने भी फ्लावर्स वगैरह है ये सब देखिए सेट कर दिया उन्होंने। हम लोगों को काफ़ी टाइम लग जाता है लेकिन उन लोगों की हैबिट में रहता है, इसलिए जल्दी हो जाता है उनसे, एक घंटे डेढ़ घंटे में हो जाता है। और ये देखिए ये बहुत बेचैन हो रही हैं मछलियाँ क्योंकि इनको दाना नहीं मिल रहा है। जिस तरह से पत्थरों को उठा उठा के नीचे चुन चुन के जब गंदगी हो जाती है तो इसी तरह से खाते रहती हैं, उनको एक्स्ट्रा खाना मिल जाता है और सफाई होने से उनको नहीं मिल रहा है।
ये देखिए, ये क्या चीज़ है, ये आपको बताते हैं हम। ये पेस्ट कंट्रोल जो होता है, चींटी है, दीमक है या cockroach है, ये सब मारने का रहता है तो उसका ये सामान है, हमारे यहाँ दीमक हो गई है। तो बस हमने उन लोगों को बुलवाया है और ये देखिए, ये वो लोग आके और ये पूरा सामान वही लोग सा, सामान खाली करते हैं किचन से, क्योंकि उनका होता है कि किचन और बाथरूम में साफ़ करना है तो बस वो लोग ने ही सामान दोनों ने मिलके काफ़ी सामान हो जाता है तो बस उन्होंने खाली कर रहे हैं ये सामान। तो हर कुछ कर लिया था अपने अपने तरफ़ से तो पूरी कोशिश करी कि ठीक हो जाए। मैं महीने में दो दो बार हमने पूरा किचन साफ़ करके हीट छिड़का, सब कुछ करते थे, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। वो अपना घर बना लेते हैं, फिर वो कहाँ रहते हैं कि फिर निकल के आ जाते हैं और रात में काफ़ी फैलते हैं, चाहे आप कितना भी सफ़ाई करके क्यों नहीं रखो, कोई बर्तन हम झूठा नहीं रखते थे किचन में। हमेशा रात में साफ़ करके सोना करना, लेकिन कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ। आखिर थक हार के यही हुआ कि इनको बुलाना ही पड़ा। हम लोग ने इनको बुलाया, एक होर्डिंग्स देखा था शहर में तो बस वहाँ फ़ोन किया और उन्होंने उनसे बात की और फिर उन्होंने कहा कि बिल्कुल ठीक है, हम बस इतना इतना लेते हैं। उन्होंने कहा कि साढ़े तीन हज़ार रुपये हम लोग लेते हैं, फ्लैट है तो साढ़े तीन हज़ार और तो आपका हम दो साल की गारंटी देंगे। तो ये भी बहुत अच्छा था कि गारंटी भी थी और वारंटी के साथ आपको दे रहा, दे रहे हैं तो कोई वो नहीं। हमने कहा अगर फिर आ जाएँगे तो उन्होंने कहा कि एक साल के अंदर भी आए तो हम हैं, हम दोबारा फिर से पूरा काम करेंगे आपका, फ्री में करेंगे। तो हमने कहा जब इतना अच्छी बात है तो क्यों ना करवा ही लेते हैं। और ये देखिए, हमने एक्वेरियम में ढाँक दिया था क्योंकि जो जब ये लोग स्प्रे मार रहे थे तो इसकी बहुत स्मेल बहुत ज़्यादा थी तो नुकसान ना हो मछलियों को तो इस वजह से फिर ढाँक दिया था। और ये देखिए, आप ऐसे तो नहीं दिख रहा है, लेकिन हाँ ये लिक्विड पूरा तरह से फैल गया था क्योंकि काफ़ी डालते हैं वो लोग और जगह जगह मर भी रहे थे। डालने के साथ ही साथ वो लोग काफ़ी मरते जा रहे थे और शाम रात तक के तो काफ़ी हो गए थे, ऐसे में तो दिखता नहीं है। और ये देखिए फ्रिज को भी खाली कर लिया था क्योंकि फ्रिज में भी कुछ गंदगी सी हो गई थी मतलब गंदा हो गया था तो सोचा साथ ही साथ साफ़ कर लेते हैं। और ये देखिए शाम का टाइम था, चार बज रहा था तो करीब हमने कहा कि चले एक दो घंटे में साफ़ कर लेते हैं, जाला निकाल लेते हैं कुछ। घर में हो गए थे तो क्योंकि कल उसने तो इनने तो मना कर दिया था कि आप एक दिन इसको ऐसे ही रहने दीजिएगा, बिल्कुल भी कोई चीज़ किचन में मत पकाइएगा। तो हम लोग ने कुछ नहीं किया, दिन में खाना भी बाहर से ले आए थे, बिरयानी ले आए थे, देर से खाया बिरयानी, वैसे भी पेट भरा सा लग रहा है। और फिर अब हमने कहा कि चले कुछ तो हल्का हो जाएगा, काम करेंगे तो। तो बस सफ़ाई कर रहे थे और नीचे की तो मतलब फ़र्श वगैरह तो साफ़ करना नहीं था तो ऊपर से झटक देते हैं तो कल बाई आएगी तो झाड़ू पोछा में सारा साफ़ हो जाएगा। तो बस वही कर रहे थे हम। काम तो बहुत है, आप चाहे ले लो कि रमज़ान आ रहे हैं या शाबान आ रहा है तो इस वजह से सफ़ाई कर रहे हैं। ऐसा नहीं है, सफ़ाई तो ऐसा साल में कई बार हो जाती है। जब आपका मन करे कि गंदा हो रहा है तो तब तो फ़ौरन साफ़ कर लेते हैं। बस फिर हमने नहा धो लिया था, फिर उसके बाद में शाम में ऑफ़िस से आने के बाद हस्बैंड ने कहा कि चलो जो थोड़ा बहुत सामान लेने बोली थी तो वो लेके आ जाते हैं। तो फिर बस हम लोग घर के पास में ही है डी मार्ट तो बस हम लोग वहाँ आ गए थे। और जो थोड़ा बहुत सामान लेना था बस वही ले लिया और फिर घर वापस हो रहे थे। ये हमारे घर के ही पास में है, लाला गुपचुप वाले, महाराजा चौक में खुला है। तो बस वहाँ से हमने लोगों ने दोनों ने चाट खाया। वैसे तो कुछ और <clears throat> ज़्यादा खाने का मन नहीं था क्योंकि देर से खाना खाया था। तो यहाँ की चाट हम फ़र्स्ट टाइम खाए थे तो लेकिन अच्छी लगी खाने में। और काफ़ी काफ़ी चलती है यहाँ पे, बच्चे लोग काफ़ी शाम में काफ़ी भीड़ होती है और रहता भी अच्छा, कोई स्वीट्स वगैरह की शॉप नहीं है, ये बस सिर्फ खाने की है। तो यहाँ पर सब तरह की मिलता है और काफ़ी अच्छा रहता है। और वहाँ से आने के बाद हमें अपना शिंक बदलना था तो हम लोग ने वहाँ से खा के फिर यही शॉप में आए। हम लोग ने फिर ये शिंक देखा, यही वाला शिंक लिया क्योंकि हमारी शिंक बहुत गंदा हो गया था इस वजह से। और फिर ये देखिए उन लोग ने सुबह आ भी गए, बोले थे तो वैसे कि रात में आएँगे। ये भी अच्छा हुआ हमारे लिए कि जल्दी आ गए वो लोग। भाई के आने के पहले ही ये लोग ने सब पूरा शिंक लगा दिया था बारह बजे तक के। वो आज लेट ही आने वाली थी, उसने बोली थी कि मैं देर से आऊँगी इत्मीनान से, क्योंकि उसको पता था कि यहाँ पर घर में साफ़ सफाई है,
क्या है कि सफाई करना तो गलती सोचे निकाल लेते।
सफाई करना होगा इस वजह से। और ये देखिए ये लग चुका है शिंक, इसकी जो वो है वो पन्नी नहीं निकाले हैं अभी, इसने बोला है कि कल यूज़ करना। और ये देखिए कितनी गंदी गंदगी, धूल बहुत उड़ी थी, तो ये बहुत अच्छा हुआ कि हमारा किचन जमने से पहले ही शिंक लग गया, नहीं तो डबल मेहनत पड़ती है हमें। और ये देखिए आ चुकी थी बाई और ये अपनी साफ़ सफाई करने में लगी हुई है और हम भी सामान हटा हटा के उसको साफ़ करने दे रहे थे। और ये देखिए उसने अंदर से पूरा जितना भी था सब साफ़ कर दिया। फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।